चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकीशन्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें जमुकश्मीर के पुलवामा में आत्म घाती हमले की कॉंग्रेस महासाचीव प्रियंका गांधी वोडरा ने गुरुवार हमले की निंदा करतुए कहा केस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए सरकार को कठोर कदम उठाने चाहिए लखनों में प्रियंका की प्रेस कॉंफरेस होनी थी मगर प्रियंका गांधी ने इस आतंकी हमले को देखते हुए उसे रद्ध कर दिया हलाकि वे मीडिया के सामने आई और उन्हेंने इस समले पर दुख जताया साथिन उन्हें कहा कि इस दुखत घड़ी में एक एक देशवासी जवानों के परिवारों के साथ खड़ा है आप होसला बनाये रखें हम सब कंधे से कंधा मिला कर आपके साथ हैं इसे आपको मालूम है ये कारिकरम राजनीतिक चर्चा के लिए रखा गया था लेकिन पुलवामा में जो आतंपादी हमला हुआ है जिसमें हमारे जवान शवी चहीद हुए है इसकी वज़े से हम ये अनुचित समझते हैं कि हम अभी राजनीतिक चर्चा करें मैं आप सबसे आगरे करूँगी और रामलाल राही जी से अफ्तार सिंग भडाना जी से जो हमारी पार्टी में आज शामिल होने के लिए यहां आए हैं आप सबसे आगरे करूँगी कि दो मिनट की श्रत धांजली हम अब्सॉर्व करें शहीद जवानों के लिए और मैं उनके परिवारों को कहना चाहती हूँ कि इस दुखत घड़ी में एक-एक देशवासी आपके साथ है हम सब को बहुत दुख हुआ है आप होसला बनाए रखें आपके साथ कंधे से कंधे मिलाकर हम खड़े हैं बहुत बहुत धन्यवाद जवान शहीद हो रहे हैं जो गहरी चिंता का विशे है मैं सरकार से मांग करती हूँ कि इन घटनाओं को रोकने के लिए कठोर कदम उठाए जाएं हमाई साथ जुड़े हैने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें नोटिफिकीशन्स के लिए बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूले